जीवन संसार में आपका स्वागत है आज हम जानेगे एक अच्छा लीडर कैसे बना जा सकता है दोस्तों आज के इस समय में ये सवाल हर एक नौजवान के दिमाग में चल रहा होता है हर युवा ये चाहता है कि वो अपनी जिन्दगी में एक बहुत बड़ा लीडर बने वो सिर्फ एक छोटी सी नौकरी पाकर खुश नहीं होना चाहता है बलकि वो कुछ अलग करना चाहता है वो अपनी जिन्दगी में हर तरह का आजादी चाहता है वो किसी भी प्रकार के बं अपसान ये करना तो चाहता है लेकिन कर नहीं पाता है सिर्फ कुछी लोग होते हैं चोकि असल में लीडर होते हैं क्योंकि उनको असल में लीडर्शिप का मतलब पता होता है अगर आपको यही नहीं पता होगा कि लीडर्शिप का अर्थ क्या होता है और लीडर्शिप क्या ह सकते हैं पहल करना अधिकांश बॉस केवल कर्बचारियों को वही कारे सौपेंगे जो वे जानते हैं कि वे कर सकते हैं इसलिए ये महत्वकून है कि सच्छा से अपनी वर्तमान स्थिती से उपर और पर जाते समय अधिक जिम्मेदारिया ले सीखने की दक्षताओं पर हमेशा ध्यान दे जो आपके प्रात्मिक ज्यान शित्र से बाहर है एक सफल लीडर कभी भी अपने जीवन में सीखना बंद नहीं करता है वो हमेशा कुछ न कुछ सीखता ही चला जाता है गहन सोच के साथ काम को करना एक हाई प सभावित अवसरों से अवगत होते हैं और कंपनी और कर्मचारियों को लाग पहुचाने के लिए उनका लाग उठाते हैं दूसरे शब्दों में सक्रिया रहें चीजों के होने का इंतजार मत करो इसके बजाएं उनका अगमान लगाएं और कुछ गलत होने पर टीम को तैय रहने में मदद करें यदि आप एक लीडर है और एक कर्मचारी आपके ध्यान में कोई समस्या लाता है करनी करने में की सभाएता करें और Lyn इस सनिश्रितं करने पहले में जानते हैं कि लोगों को क्या चाहिए उदाहां के लिए यदि कोई कर्मचारी प्रतना को देता है क्योंकि उन्हें लगता है कि उनकी कड़ी मेहनत को मानिता नहीं दी जा रही है तो एक अच्छा लीडर उस मेक्ति से बात करेगा और वह मानिता प्रदान करेगा जो करना चाहते हैं तो आपको अनुशासन की आवश्यक्ता है उदाहरण के लिए मान ले कि आप और आपकी टीन निवेश्कों को आकर्शित करने के लिए एक व्यवसाई योजना बनाना चाहते हैं आपके पास व्यवसाई योजना के लिए बहुत सारे विचार थे लेकिन यह पूर्वा भ्यास किया जाए जब प्रस्ताफ पेश करने का समय आया तो आप निवेशकों को अपना उदेश ठीक से नहीं बता पाए इस परिणाम के परिणामस्वरूप निवेशकों ने आपके प्रस्ताफ को अस्विकार कर दिया एक अच्छा लीडर बनने के लिए आपको आत्मानुशासित होने की आवश्यक्ता है और सुनिश्चित करें कि आपकी टीम के अन्य लोग अनुशासित हैं लगातार सीखना नित्वत और सीखना एक दूसरे के लिए अपरिहार हैं जब चीजें तेजी से बदल रही हैं तो लगातार सीखना और खुद को चुनोती द संगर्शों से निपटनार लीडर को पता होना चाहिए कि मुश्किल लोगों को कैसे संभालना है और संगर्शों को कैसे सुलजाना है यदि कोई कर्मचारी अपनी शम्ता के अनुसार काम नहीं करता है और काम के प्रतीन नकारात मक्रवया लाता है तो आपको कदम बढ़ान होने के लिए आप कौन से कारे कर सकते हैं यदि आप पहले से ही एक लीडर है तो सोचे कि आप दूसरों को कैसे प्रभावित कर सकते हैं तो इस तरह आप एक अच्छे लीडर बन सकते हैं हमारी चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवाल